हेलो दोस्तों, kurti ke gale ka design बनाएंगे। मैं ये कपड़ा लिया हूँ और इसमें फ्यूजिंग लगा लिया हूँ। वेस्टेज कपड़ा है और कपड़े की चौड़ाई साढ़े बारह इंच लिया हूँ, लंबाई इसकी साढ़े तेरह इंच है। इस तरह से फ्यूजिंग आपको भी लगा लेना है कपड़े में। इस तरह से फोल्ड कर लेंगे कपड़े को। साढ़े तीन इंच पर निशान लगा देंगे। यहाँ भी साढ़े तीन इंच का निशान रहेगा। साढ़े छः इंच का निशान यहाँ लगा देंगे। इंच पटरी की मदद से निशान को सीधा कर लेंगे। एक इंच दो सूत का निशान यहाँ पर लगा देंगे और यहाँ से पाँच इंच का निशान लगा देंगे। इंच पटरी को रख के फिर सीधा निशान लगा लेंगे। कोने पर दो इंच का निशान लगा लेंगे और इस तरह से निशान लगाते हुए गले की ऊपर की तरफ ले जाएंगे। यहाँ दो इंच दो सूत का निशान लगाएंगे। इसी तरह आपको भी निशान को लगा लेना है। राउंड पर भी दो इंच दो सूत का निशान रहेगा। अब हम कटिंग कर लेंगे। इसी तरह आपको भी काट लेना है गले की पट्टी को। ठीक निशान पर काटें। यहाँ कोने पर गोल कर देना है। अब कटिंग कर लेंगे ठीक निशान पे इसी तरह। अब ये गले की पट्टी कट गया है। अब मैं एक पट्टी काटा हूँ ढाई इंच का। ऐसे मैं तीन पट्टी काट के रखा हूँ। कपड़ा थोड़ा कम था इसलिए तीन पट्टी काट लिया हूँ। ये पट्टी बड़ी काटना है और मैं इसको जोड़ रहा हूँ। उल्टा सीधा देख के पट्टी को जोड़ना है। अब मैं जोड़ लिया हूँ तीनों पट्टी को। इस तरह से फोल्ड करके इसमें एक बूट का प्लेट लगाएंगे। पूरे पट्टी पर इसी तरह प्लेट लगा लेना है। एक बूट का प्लेट डालना है।
अब मैं इसमें पूरा प्लेट लगा दिया हूँ। अब गले का डिज़ाइन बनाएंगे। गले की पट्टी के जो बाहर का हिस्सा है उस साइड में एक बूट के मार्जिन लेके पट्टी को लगा देना है। राउंड पे सही से घुमा के लगाएं। ऐसे लगा देना है। और ये सूट का फ्रंट पार्ट है, इसके बीच सेंटर में निशान लगा लेंगे। यहाँ गला बैठा लिया हूँ बीच सेंटर। अब यहाँ पर पिन लगा देंगे। गले की पट्टी इधर उधर ना जाए इसलिए पिन लगाना ज़रूरी है। एक बूट का मार्जिन लेके इस गले की पट्टी को लगाएंगे। यहाँ कोने पर सुई को नीचे करके बूट उठा के पीस को घुमा लेंगे। पिन को निकाल के बाहर कर देना है। यहाँ भी पिन लगाए थे, बाहर कर दिया हूँ। और गले की कटिंग इस तरह से कर लेंगे। ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है काट के बाहर निकाल दिया हूँ। और यहाँ कट लगाना ज़रूरी है कोने पर। और गले के चारों तरफ हल्का कट लगा लें, सिलाई नहीं कटना चाहिए। इस तरह से पलट कर सीधा के तरफ ले आएंगे पट्टी को, नाखून लगा लेंगे। लब की सिलाई चलाएंगे इस पर, लब की सिलाई सफाई से चलाएं। यहाँ कोने पर बूट को उठाकर कपड़े को घुमा लें। और ये जो बाहर साइड का हिस्सा है पट्टी का, इस पर कट लगा लेंगे। ऐसे फोल्ड करेंगे इसे और लब की सिलाई यहाँ भी चलाएंगे।
अब मैं पट्टी पर लब की सिलाई चला लिया हूँ। अब ये गला बनके तैयार हो गया है। इसमें लगाएंगे बटन। बटन को ऐसे बनाना है, कपड़े को रख के धागे से बांध देना है इसे। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगली वीडियो के लिए हमें कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब मैं बटन को लगा दूंगा पीस में। बटन बना के तैयार कर लिया हूँ। तीन बटन लगाना है सामने। बहुत अच्छा डिज़ाइन है, बहुत सुंदर डिज़ाइन है। बटन को लगाकर मैं रेडी कर दिया हूँ।